हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे Animism और E.B. Tylor जो हैं, इस बार यूपीएससी में इनके रिलेटेड एक क्वेश्चन भी आया था, तो उस पर हम बाद में आएंगे किसी फ्यूचर वीडियो में। तो E.B. Tylor की थ्योरी क्या है Animism को लेकर, उसको भी स्टडी करेंगे। तो देखिए बेसिकली और क्यों हम स्टडी कर रहे हैं इसको थ्योरी, ये sociologyofreligion में, वो भी मैं बताता हूँ आपको। जैसे कि मैं ऑलरेडी अपनी पिछली वीडियो में जो दुर्खाइम की बनाई थी मैंने रिलीजन पे इंट्रोडक्टरी वीडियो, उसमें मैंने बताया था कि दुर्खाइम स्टडी करना चाहता है ओरिजिनल रिलीजन को, कि सबसे पहला ओरिजिनल रिलीजन क्या था, उसको हम जब स्टडी करेंगे तो फिर मॉडर्न रिलीजन उससे किस तरीके से डेवलप हुआ है उसको हम इजीली स्टडी कर सकते हैं। क्योंकि मॉडर्न रिलीजन को डायरेक्टली टैकल करना मुश्किल है क्योंकि वो बहुत कम्प्लेक्स है मॉडर्न रिलीजन। तो हम बेसिक पे जाएंगे, सबसे मोस्ट प्रीमिटिव जो रिलीजन है उसको स्टडी करेंगे। मैंने डॉक्टर की और एड्स की बीमारी की एक एग्जाम्पल भी दी थी उसमें पिछली वीडियो में, अगर आपने वो देखी हो तो। <clears throat> तो वही है कि अब ये क्वेश्चन जो इमाइल दुर्खाइम पूछ रहा है, इससे पहले भी बहुत सारे एंथ्रोपोलॉजिस्ट और सोशियोलॉजिस्ट यही स्टडी करना चाहते कि थे कि सबसे ओरिजिनल रिलीजन कौन सा है, सबसे मोस्ट प्रीमिटिव रिलीजन कौन सा है, उसको स्टडी करना ज़रूरी है। तो E.B. Tylor के अकॉर्डिंगली जो ये Animism है ये सबसे ओल्डेस्ट रिलीजन है, सबसे पहला रिलीजन है जो ह्यूमंस ने बनाया। ठीक है, जो ह्यूमंस का सबसे पहला रिलीजन था ह्यूमन की सोसाइटी का, वो Animism था अकॉर्डिंग टू E.B. Tylor. ठीक है, तो Animism होता क्या है? Animism में होता है कि एट्रीब्यूशन ऑफ सोल, ठीक है, attribution of soul to plants and inanimate objects. Plants क्योंकि ये हम लिविंग बीइंग्स हैं तो इसलिए मैंने अलग से लिखा है। तो Animism का कंसेप्ट ये है, ये एक ऐसा रिलीजन है कि जिसमें जो उसके मानने वाले हैं वो कहते हैं कि जितने भी प्लांट्स हैं उनमें भी एक सोल होती है, एक आत्मा होती है, और जितने भी इनएनिमेट्स ऑब्जेक्ट हैं जैसे वुड हो गया, कोई लकड़ी हो गई, ठीक है, स्टोन हो गया, ठीक है, या मान लो चांद हो गया, ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स में भी सोल होती है, वाटर हो गया, ठीक है, कुछ भी आप ले लो, पानी में भी मतलब वो, या स्प्रिंग हो गया कोई, ठीक है, तो वो कहते हैं कि इन चीज़ों प्लांट्स में और जितने भी बाकी इनएनिमेट्स ऑब्जेक्ट्स हैं उनमें सोल होती है, ये Animism का मानना है। ठीक है, हर मतलब इन इनएनिमेट्स ऑब्जेक्ट्स में भी और प्लांट्स में भी, और इसके अलावा क्यों जो लिविंग वाले हैं उनका तो है ही है, लेकिन एनी उनको बहुत सारे और रिलीजन्स जो टाइप के टाइप ऑफ रिलीजन है वो भी मानते हैं कि ह्यूमंस में भी सोल होती है, लेकिन ये उन, उसको तो मानता ही है, लेकिन Animism में उसके अलावा प्लांट्स और इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स को भी सोल एट्रीब्यूट की जाती है।
इसको रिलीजन ऑफ स्पिरिट्स भी बोला जा सकता है। तो सोल आत्मा होगी और स्पिरिट थोड़ी डेविलिश नेचर की होगी, ठीक है। ये soul spirit कैसे बनती है, इसमें डिफरेंस क्या है, ये भी मैं आगे बताऊंगा। अभी आप इतना मान समझ लीजिए कि सोल एक प्योर फॉर्म है, आत्मा है, ठीक है। ये बुरी भी हो सकती है, ये सोल जो होती है अच्छी होती है, लेकिन जो स्पिरिट्स होते हैं ये दो टाइप के होते हैं, बुरे भी हो सकते हैं अच्छे भी हो जाते हैं, ठीक है। और सोल ही बाद में स्पिरिट बनती है, ठीक है। ये मैं इसके बारे में आगे बताऊंगा। It addresses spiritual beings, और इसमें animism में क्योंकि स्पिरिट्स की बात करता है तो स्पिरिट्स, जीनीज, डेमन्स, ठीक है, डेमन्स वगैरह जो शैतान है, ठीक है, जिसको हम शैतान बोलते हैं, वो <clears throat> इबल, या इबलीस या जो भी बोलते हैं, ठीक है, तो वो उन सब चीज़ों से भी animism डील करता है, क्योंकि स्पिरिट से डील करता है तो स्पिरिट्स, अब स्पिरिट्स भी हो गई, जीनीज भी हो गए, प्रेत भी हो गए, भूत भी, भूत वगैरह, डेमन्स वगैरह, इन सब पे animism का विश्वास है, ठीक है। रिलीजन के मानने वाले इस पे विश्वास करते हैं। अब E.B. Tylor की थ्योरी कैसे थी, उसके अकॉर्डिंगली animism सबसे पहला रिलीजन था। तो अब इसको साबित करना पड़ेगा कि किस तरीके से ये रिलीजन डेवलप हुआ, ठीक है। जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि इमाइल दुर्खाइम ने कहा था कि जो सबसे ओरिजिनल रिलीजन, अगर कोई किसी को क्लेम करता है कि ओरिजिनल रिलीजन है, तो उसके, उस रिलीजन के सारे एलिमेंट्स जो हैं, उस रिलीजन के सारे जो आइडियाज़ हैं वो ओरिजिनल होने चाहिए और वो किसी उस रिलीजन से पहले रिलीजन से बारो नहीं करने किए होने चाहिए, ठीक है। अब अगर E.B. Tylor ये साबित करता है कि animism जो था इसने जितने भी इसके आइडियाज थे ओरिजिनल थे और इससे पहले किसी और रिलीजन से इसने कोई आइडिया बारो नहीं किया, तो इसका मतलब animism सबसे पहला होगा, ठीक है। तो अब ये क्या कहता है, किस तरीके से डेवलप हुआ, तो इसके accordingly animism is the original and most primitive religion. To prove it, अब E.B. Tylor कहता है कि मेरे अकॉर्डिंगली animism सबसे पहला रिलीजन है, और ये कहता है कि इसको प्रूव करने के लिए कि animism सबसे पहला रिलीजन है, तीन चीजें प्रूव करनी चाहिए। क्या? पहला कि जो सोल का आइडिया, ठीक है, ये अब ये बताता है, ये तो इमाइल दुर्खाइम की बात थी कि इमाइल दुर्खाइम क्या बोलता था कि बारो वाला नहीं होना चाहिए, ओरिजिनल आइडिया होना चाहिए। लेकिन ये कहता है कि animism को सबसे पहला रिलीजन मानने के लिए तीन चीजें अगर मैं प्रूव कर दूं तो ये साबित हो जाएगा। पहली क्या कि जो आइडिया ऑफ सोल है, ठीक है, आत्मा का जो आइडिया है इस रिलीजन में <clears throat> ये ओरिजिनल है और इस विदाउट टेकिंग एनी एलिमेंट किसी अर्लियर रिलीजन से इसने ये सोल का आइडिया नहीं लिया था। मतलब उससे animism से पहले किसी भी कल्चर में, किसी भी उनके बिलीफ में सोल का कंसेप्ट नहीं था, ठीक है। तो ये ओरिजिनल आइडिया इसका, अगर ये प्रूव कर देगा तो इसका मतलब क्या है, ये ओरिजिनल है। दूसरा how soul became a spirit and hence और ये कहता है कि फिर मैं अगर ये साबित कर दूँ कि सोल से स्पिरिट कैसे बनती है एंड हेंस और object of cult cult worship जो कल्ट ऑफ़ स्पिरिट है, ठीक है, ये स्पिरिट जो है, ये इस कल्ट का ऑब्जेक्ट ऑफ़ वार्शिप कैसे बन गया, ठीक है, किस तरीके से। पहला बताएगा कि सोल का इसका आइडिया जो है ओरिजिनल है, पहले एग्जिस्ट नहीं करता था, एनिमिज्म में डेवलप हुआ, फिर बताएगा उससे किस तरीके से स्पिरिट आई, ठीक है, स्पिरिट कैसे बनी, और स्पिरिट जब देखो लोग जो पूजते हैं वो सोल को नहीं पूजते, वो स्पिरिट को पूजते हैं एनिमिज्म में, ये याद रखना। सोल एक कंसेप्ट है, लेकिन जो पूजते हैं, जो वार्शिप की जाती है वो की की जाती है, ठीक है, को बताऊँगा, ठीक है। <clears throat> तो वार्शिप किसकी की जाती है? स्पिरिट की। तो सोल से किस तरीके से स्पिरिट बना ये बताएगा, तो ठीक है, ये वार्शिप जब की जाती है तो इसको कहते हैं कल्ट ऑफ वार्शिप हो गया मतलब कल्ट करने वाले, ठीक है, तो कल्ट ऑफ स्पिरिट यानी कि कल्ट ऑफ स्पिरिट कैसे बना, ठीक है, वही मैंने लिखा है कि ये जो स्पिरिट है ये ऑब्जेक्ट ऑफ इस cult, object of worship by this cult कैसे बना। How naturism, cult of nature, ठीक है, Animism को आप ये भी कह सकते हैं, Animism को क्या कह सकते हो आप, कल्ट ऑफ स्पिरिट्स, इसमें स्पिरिट्स की पूजा की जाती है, ठीक है। और हो naturism, that is cult of nature, naturism हो गया जिसमें नेचुरल, नेचर के जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी उनको पूजा जाता था, जैसे वाटर को, स्टॉर्म्स को, ठीक है, मून हो गया और सूरज हो गया, ठीक है, सन, ऐसे जो नेचर नेचुरल चीज़ें हैं उनको जिस चीज़ में पूजा जाता है उसको कहते हैं नेचरिज्म, ठीक है, विंड हो गई, ठीक है, ये नेचर। तो अब कल्ट ऑफ नेचर जो है वो इससे कैसे डिराइव हुआ, इसका मतलब क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये नेचरिज्म की बात क्यों कर रहा है, E.B. टाइलर के वक्त बहुत सारे और लोग थे, ठीक है, वो बोल रहे थे कि जो नेचरिज्म है ये सबसे ओरिजिनल है, ठीक है, ये ओरिजिनल है और इससे Animism डिराइव हुआ, ये बहुत सारे लोगों का मानना था, ठीक है। लेकिन E.B. टाइलर उनको काउंटर करेगा, वो बोलेगा Animism सबसे पहला था और एक्चुअली जो नेचरिज्म है यानी कल्ट ऑफ स्पिरिट सबसे पहला था और कल्ट ऑफ नेचर जो है वो इससे डिराइव हुआ है, ठीक है, वो Animism से डिराइव हुआ। तो इसीलिए ये बताएगा कि Animism पहला है, नेचरिज्म Animism से ही निकला है। अब ये देखिए इस बार एक क्वेश्चन भी आया था यूपीएससी में कि E.B. टाइलर के व्यू और मैक्स म्यूलर के व्यूज को कंपेयर करो ऑन रिलीजन, तो वो यही है, E.B. टाइलर जो है Animism की बात करता है और मैक्स म्यूलर जो है वो नेचरिज्म की बात करता है, ठीक है। और ये इसके अकॉर्डिंगली नेचरिज्म सबसे ओरिजिनल था, इसके अकॉर्डिंग Animism सबसे ओरिजिनल था। अगर आपको इतना पता होगा तो फिर आगे आपको नेचरिज्म Animism क्या है तो आप वो आंसर लिख सकते हो, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें ये प्रूव करेगा अपने पॉइंट को रखने के लिए। सोल ओरिजिनल आइडिया है Animism का, किस तरीके से डेवलप हुआ ये बताएगा without taking any help from previous religion, ठीक है, लोगों ने खुद डेवलप किया। फिर ये बताएगा कि सोल से स्पिरिट कैसे बनी, यानी कल्ट ऑफ स्पिरिट कैसे बन गया, Animism कैसे बन गया, और how नेचरिज्म, फिर नेचरिज्म Animism से कैसे डिराइव हुआ। तो ये मैंने आपको एक ब्रॉडली बता दिया। अब ये पहला बता रहा idea of soul, E.B. Tylor के आइडिया ऑफ सोल कैसे डेवलप हुआ। तो इसको, इसके रिलेटेड जो थ्योरी है उसको ड्रीम थ्योरी भी आप बोल सकते हो, ड्रीम थ्योरी, ठीक है। ये E.B. Tylor की फेमस थ्योरी है। ये कहता है कि आइडिया ऑफ सोल लोगों को कैसे आया, it was suggested to man by the double life, कि इंसान जो होता है वो डबल लाइफ जीता है। डबल लाइफ कैसे? हर इंसान जो था वो डबल लाइफ जीता था शुरू से ही। डबल लाइफ होगी, एक वो लाइफ जो बंदा जागते हुए जीता है, मतलब अवेकन स्टेट में, ठीक है, और एक जो वो सोया होता है तब, ठीक है। तो हर इंसान जो होता है वो एक डबल लाइफ जीता है, ठीक है। जब वो सोया होता है एक वो वाली लाइफ जिसमें वो नींद में होता है, ठीक है, और एक वो लाइफ जो वो जागते हुए जीता है, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंट डबल लाइफ जीता है। इस डबल लाइफ से ये हर इंसान जीता था, तो इसी लाइफ से आइडिया ऑफ सोल डेवलप हुआ, यानी ये ओरिजिनल आइडिया है, ये ह्यूमंस ने खुद डेवलप किया, ठीक है, और किसी और रिलीजन से, नेचरिज्म से इन्होंने अडॉप्ट नहीं किया, ठीक है। अब ये क्या है, स्लीपिंग स्टेट में क्या होता है, जब इंसान स्लीपिंग स्टेट में होता है तो वो ड्रीम करता है, ठीक है, वो ख्वाब देखता है अकॉर्डिंग टू E.B. Tylor। और E.B. Tylor क्या मतलब देखता ही हर कोई, और ख्वाब में वो कहता है कि E.B. Tylor कहता है कि जो प्रिमिटिव इंसान था वो ज़्यादातर क्या देखता था ख्वाब में, ज़्यादातर कि वो किसी फॉरेन कंट्री में गया हुआ है, किसी दूर दराज जगह में गया हुआ है, वहाँ जाके हंटिंग वगैरह कर रहा है, हिरन वगैरह मार रहा है, ठीक है, क्योंकि वो हंटिंग गैदरिंग सोसाइटी होती थी। या वो अपने ऐसे दोस्त जो उसके दूर दराज के कबीलों में रहते हैं, ट्राइब्स में रहते हैं, उनसे वो बात कर रहा है ख्वाब में, ठीक है, जो उससे बहुत ज़्यादा दूर रहते हैं, तो ठीक है। अब ये क्या देखिए कि जब वो उठता है अवेकन स्टेट में, तो अवेकन स्टेट में वो देखता है कि एक्चुअली वो तो कहीं गया ही नहीं, वो तो उसकी बॉडी तो वहीं पड़ी हुई है जहाँ वो रात को सोया था, अपनी ही जगह, अपने ही रहने की जगह, अपने ही घर में। तो वो फिर फॉरेन कंट्री में कैसे विजिट किया उसने रात को, क्योंकि इंसान को तब ये इतना ज़्यादा इंसान रेशनल नहीं था अकॉर्डिंग टू E.B. Tylor कि वो क्लियरली इन चीज़ों का जवाब ढूंढ पाता कि मैं फॉरेन कंट्री में कैसे गया, मैं दूर दराज एरियो में जाके हंटिंग कैसे की, मैंने अपने दोस्तों से कैसे बात की। तो वो कहता कि ये सवाल हर इंसान को आता था उस वक्त, हर इंसान डबल लाइफ जीता था।
तो इस सवाल का जवाब इंसान ने ये निकाला, क्योंकि इंसान है रैशनल, उसमें है क्या, रीज़न यूज करता है। एनिमल में और इंसान में यही डिफरेंस डिफरेंस है कि इंसान रीज़न जानना चाहता है, कुछ हो रहा है तो उसका रीज़न क्या है, क्यों हो रहा है, काज जानना चाहता है। इंसान को दिमाग है, माइंड है, तो इसलिए इंसान सोचता है, ठीक है। तो इंसान ने कहा कि हाँ, इसका एक ही तरीका है कि मैं अभी यहाँ पे सोया हूँ और मैं फॉरेन कंट्री में कैसे गया, मैं रात को यहाँ पे सोया, सुबह भी यहीं उठा, लेकिन रात को मैं अपने दोस्तों से बात की है, मैंने फॉरेन जगह पे गया, उसको बिल्कुल क्लियर ख्वाब में दिख रहा था। तो उसने कहा एक ही तरीका हो सकता है कि मैं यहाँ पे मेरी बॉडी में रहा और मेरे अंदर एक कोई और चीज़ है जो वहाँ पे गई, और वो कहता है कि वो मेरी सोल है, वो मेरी आत्मा है, ठीक है, वो मेरा मेरा वो पार्ट है, ठीक है। इंसान कहता है कि मेरा ड्यूलिज्म, मतलब ड्यूलिज्म की फिलासफी है कि मेरे दो पार्ट हैं, एक तो मैं हो गया खुद, मेरी बॉडी हो गई, ठीक है, और एक मेरी बॉडी के बीच जो सोल रहती है, उसने उसका नाम दिया सोल। ये सोल जो है ये ट्रैवल करके गई रात को दूर दराज जगहों पे, वहाँ पे जाके इसने फॉरेन कंट्री में गया, वहाँ हंटिंग करी, वहाँ दोस्तों से बात करी। फिर उसको एक ये भी है कि मेरे दोस्त भी ख्वाब में आए, तो ये इसका एक ये भी है कि मेरा दोस्त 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 था वो किसी फॉरेन जगह पे बैठा हुआ है, अगर उसको ऐसी ख्वाब आती है कि वो मुझसे मिलने आया, ख्वाब में आता है ना कभी मेरे घर मेरे दोस्त मुझे मिलने आ गए ख्वाब में, जो कि मेरा दोस्त बहुत किसी दूर दराज एरिया में रहता है, तो कहता है कि हाँ भाई वो भी, उसकी भी बॉडी कहीं लेटी होगी, तो उसकी भी सोल मुझे मिलने आई थी यहाँ, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब सोल का आइडिया इंसान ने निकाला कि ये जो चीज़ जो रात को मैं दूर दराज जा रहा हूँ, ये एक्चुअली मैं रियल में जा रहा हूँ और मेरी सोल जा रही है वहाँ पे। तो यहाँ से प्रॉपर्टीज़ ऑफ सोल, ये जो सोल का आइडिया दिया, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है हमें पता चलेंगी इसी इस डायग्राम से आपको पता चल जाएंगी, जो मैंने अभी तक बात की। क्या प्रॉपर्टीज़ ऑफ सोल हैं। पहली बात तो सोल मैलेबल एंड मैलेबल है और प्लास्टिक है, मतलब सोल बहुत फ्लेक्सिबल है। क्यों? देखिए आपकी बॉडी है और बॉडी वहीं पड़ी और बॉडी से निकल के बाहर जा रही है ना, ठीक है। तो सोल मतलब आपकी बॉडीज में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, तो उन पोर्स से बाहर निकल रही है, जैसे होल्स हो गए, ठीक है, जितने भी होल्स, मोथ हो गया, ठीक है आपका, तो आपके नोज हो गए, नॉस्ट्रिल्स हो गए, ठीक है, और आपको पता ही है आपका एनस वगैरह, ठीक है। तो ये जो होल्स हैं बॉडी के, इनमें से वो कहता है कि जो पुराने इंसान के हिसाब से जो सोल है वो निकल सकती है बाहर, वो इतनी मेलेबल है कि वो छोटी बन के इनसे बाहर निकल सकती है, वो प्लास्टिक फॉर्म में है, ठीक है। वो तो, तो इसलिए पहली प्रॉपर्टी ये आ गई, तभी तो वो निकल पाएगी बाहर, ठीक है। दूसरी, बहुत ज़्यादा मोबाइल है, मोबाइल इन द सेंस वो बहुत ज़्यादा तेज़ है, फास्ट है, वो उड़ सकती है, तभी तो इतनी फॉरेन जगह पे वो विजिट करके आएगी, ठीक है, इतनी जल्दी गई वापस आ गई, एक घंटे में इंसान सोया तो एक घंटे में ख्वाब में पता नहीं कहाँ कहाँ पहुँच जाता है। तो दूसरी उसने प्रॉपर्टी दी कि ये सोल बहुत मोबाइल है, ठीक है, ये उड़ सकती है, ये इसके पास बहुत सारी ताकतें हैं, पावर है इसके पास, तभी तो इतने जल्दी ये फास्टली मूव करती है, ठीक है। तीसरा, it is an image of the body. और तीसरी, ये सोल दिखती कैसे है? जैसा मैं हूँ, जैसे मेरी बॉडी है वैसे ही दिखती है, तो ये इमेज ऑफ my body है, ठीक है। तो ये एक सोल का इंसान ने कंसेप्ट निकाला उस वक्त अपनी इस डबल लाइफ से, इस ड्रीमिंग स्टेट और अवेकन स्टेट से, कि एक सोल होती है हर इंसान में जो रात को जब जब भी इंसान सोया होता है तो वो इंसान की बॉडी से बाहर निकलती है, उसके पास ऐसी पावर्स हैं, वो फास्टर मूव करती है, वो दूर दराज एरिया में घूम सकती है। मेरे जो दोस्त हैं वो उनके वहाँ मिलने जाएगी, मेरे दोस्त भी जो लेटे हुए हैं उनकी भी सोल मुझे मिलने आ सकती है, ठीक है। हर इंसान में सोल होती है, ऐसा इंसान ने ये कंसेप्ट निकाला। सिमिलर कंसेप्ट इंसान ने और भी कुछ अपने जो एक्सपीरियंस थे, ठीक है, उनसे ये सेम और भी एक्सपीरियंस से इंसान ने निकाला सोल का कंसेप्ट। जैसे कोई फेंट हो जाता है तो वो भी ऐसी स्टेट में पहुँच जाता है, या एक्सटेसी यानी जब नशे नशा वगैरह करता है इंसान, कैटालेप्सी, एपोप्लेक्सी, ये ऐसी कंडीशन है जब इंसान नशा वगैरह करता है, ड्रग्स वगैरह लेता है, ठीक है, तो वो ऐसी स्टेट्स में चला जाता है। तो उस स्टेट्स में भी ऐसे ही ख्याल आते हैं इंसान को कि मेरी सोल निकल रही है, मैं दूर दराज एरिया में जा रहा हूँ, मैं हवा में उड़ रहा हूँ, ठीक है। इंसान को कभी आप जिसने नशा वशा किया होगा वो जानता होगा, ठीक है। तो ये एक इन सब चीज़ से इंसान ने आइडिया ऑफ सोल निकाला। तो इसने पहला पॉइंट तो बता दिया कि E.B. टाइलर ने एक्सप्लेन कर दिया कि जो सोल का कंसेप्ट है ये ओरिजिनली इंसानों ने निकाला। देखो ये कहीं से इन्होंने अडॉप्ट नहीं किया, किसी कल्चर से इन्होंने अडॉप्ट नहीं किया कि फलानी सोसाइटी के लोग मानते हैं सोल पे तो हम भी उनसे इन्होंने निकाला तो इसलिए हम भी सोल पे माने। इन्होंने खुद डेवलप किया। इसने बताया कि किस तरीके से प्रिमिटिव इंसान ने जो ज़्यादा रैशनल नहीं था तो उसने सोल का आइडिया डेवलप किया, ठीक है। दूसरी बात, अब ये बताएगा कि इससे ये कल्ट ऑफ स्पिरिट कैसे स्टार्ट हुआ, यानी कि स्पिरिट्स की वार्शिप, ये तो अभी सोल होती है लेकिन सोल को वार्शिप करने की क्या ज़रूरत है, इनको लोग पूजेंगे क्यों, ठीक है। सोल होती है होती है, चलो मान लिया होती है, दूर दराज एरिया में जाती है, लेकिन इनको पूजें क्यों, ठीक है, इसकी वार्शिप क्यों करें, ये कल्ट कैसे डेवलप हुआ, ठीक है, ये भी एक्सप्लेन करेगा ये। तो इसने कहा कि soul is not worshipped but spirit is. Soul को कोई नहीं पूजता है, स्पिरिट को लोग पूजते हैं। इसका मतलब स्पिरिट और सोल में डिफरेंस है। तो वो क्या डिफरेंस है? So idea of soul must explain idea of spirit, कि सोल जब बनी तो हमें एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि सोल से स्पिरिट कैसे आई, क्योंकि स्पिरिट को पूजते हैं सब, सोल को कोई पूछता नहीं है। This transformation of soul to spirit took place due to concept of death.
अब एक और एक्सपीरियंस था जो हर इंसान जो है वो अपने इर्द गिर्द देखता था कि लोग मर रहे हैं, जितने भी प्रीमिटिव मैन थे कि उनके फैमिली में कोई मर रहा है, उनकी सोसाइटी में कोई मर रहा है। मरना death is death is a fact, ठीक है, डेथ एक फैक्ट है। उस वक्त भी लोगों को आती थी डेथ, तो वो हर इंसान एक्सपीरियंस कर रहा है कि फलाना मर रहा है, फलाना मर रहा है, उसके सामने मौत हो रही है, ठीक है। तो इस डेथ के कंसेप्ट से स्पिरिट का कंसेप्ट आया कि जब डेथ हो जाती है तब क्या होता है। वो कहता है कि डेथ जो है वो स्लीप ही की तरह होती थी, ठीक है, डेथ भी एक किस्म की स्लीप ही है, सिर्फ फर्क इतना है कि डेथ ये परमानेंट स्लीप है, ठीक है, जबकि नॉर्मल स्लीप जब हम रात को सोते हैं तो हम सुबह जाग जाते हैं, लेकिन एक बार डेथ हो जाए तो डेथ एक ऐसी स्लीप है कि परमानेंट है, इसके बाद बंदा जागता नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब नॉर्मल स्लीप में जब हम ड्रीम देखते हैं तो हमें सोल का कंसेप्ट आया कि हमारी सोल बाहर जाती है, हमारी बॉडी से निकल के ट्रैवल करके, और फिर वो वापस आ जाती है, जब हम उठते हैं तो वापस आ जाती है। लेकिन डेथ परमानेंट है, तो ये लोग सोचते हैं कि तो परमानेंटली सोया हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये उठ क्यों नहीं रहा है। पुराने इंसान ने सोचा कि डेथ क्या है, डेथ परमानेंट स्लीप है, इस और ये उठ क्यों नहीं रहा है बंदा। वो ये कहते थे कि जो इसकी सोल है वो परमानेंटली इसकी बॉडी को छोड़ के चली गई है, ठीक है, परमानेंटली लेफ्ट द बॉडी, ठीक है, कि इसकी सोल परमानेंटली बॉडी को छोड़ के चली गई है, तभी ये नहीं उठ रहा, ये एक्चुअली सोया ही हुआ है, बस इसकी सोल चली गई है, सोल वापस नहीं आ रही है इसकी बॉडी में, ठीक है। तो स्लीप से आइडिया हमें आया वेंडरिंग सोल का, कि सोल वेंडर करती रहती है, ठीक है। वेंडरिंग सोल का कंसेप्ट हमें कहाँ से आया, स्लीप से, कि इंसान की जो सोल है वो घूमती रहती है बाहर, लेकिन वापस भी आ जाती है। लेकिन डेथ क्या है, परमानेंट स्लीप है, पर्सन जाग नहीं रहा है, तो इससे आइडिया है कि सोल ने परमानेंटली बॉडी को छोड़ दिया है। This is called spirit as the body is destroyed. अब ये क्या है कि जो बॉडी परमानेंटली बंदे की बॉडी को छोड़ के चली गई सोल, तो पीछे बॉडी का क्या होता है, बॉडी पीछे क्या हो जाती है, <clears throat> वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, बॉडी पीछे डिकम्पोज हो जाती है, ठीक है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, सोल परमानेंटली छोड़ के चली गई है बॉडी को, ठीक है। तो इससे आइडिया, ये जो स्पिरिट, तो इससे आइडिया है स्पिरिट, इस चीज को स्पिरिट कहते हैं। यानी जब बॉडी डिस्ट्रॉय हो जाए, सोल परमानेंटली छोड़ के चली जाए, यानी जब डेथ हो जाए, ठीक है, डेथ को वो कैसे एक्सप्लेन करते थे कि जब सोल परमानेंटली बॉडी को छोड़ के चला जाए और पीछे से बॉडी जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाए, ठीक है, तो तब ये जो सोल है इसको हम स्पिरिट बोलेंगे। क्यों? तो स्पिरिट की क्या प्रॉपर्टीज होगी कि स्पिरिट वो सोल है, वो आत्मा है जो अब बॉडी की तलाश में, जिसकी ओरिजिनल बॉडी डिस्ट्रॉय हो चुकी है, तो ये क्या कर रही है, बॉडी की तलाश कर रही है, ठीक है। It needs बॉडी, ठीक है, इसको कोई बॉडी चाहिए जिसमें ये एंटर करे, ये किसी की बॉडी की तलाश तलाश में है, ठीक है, in search of some body है। तो ये आ गई स्पिरिट। तो what is spirit? Spirit एक ऐसी सोल है जो एक डाइड, मतलब एक डाइड पर्सन की जो सोल है उसको हम स्पिरिट बोलेंगे, क्योंकि उसकी बॉडी डिस्ट्रॉय होगी है, वो नेक्स्ट किसी बॉडी की तलाश में है, ठीक है। तो स्पिरिट क्या हो गया? It is soul of dead person. It has same needs and passion as when it was alive. अब ये स्पिरिट की प्रॉपर्टीज क्या है कि जो जब बंदा जिंदा था तो बंदे की जो ख्वाहिशात थी, जो डिजायर्स थी, जो अरमान थे उसके, वही स्पिरिट के भी अरमान है। यानी एक बंदा मैं हूँ अगर, और मेरा कोई दोस्त है, फ्रेंड है, तो मैं अभी चाहता हूँ कि मैं उसकी हेल्प करूँ, वो बहुत गरीब है, और जब मैं मर जाऊँगा तो मेरी जो स्पिरिट है, ठीक है, कि मरने के बाद soul spirit बन, हम स्पिरिट बोलेंगे उसको, तो मेरी स्पिरिट की भी यही डिज़ायर होगी कि मेरे उस फ्रेंड की हेल्प करे। मेरा कोई एनिमी है, मैं चाहता हूँ कि मैं उसको मारूं, बर्बाद कर दूँ, तो मेरी जो, मैं जब मर जाऊँगा तो मेरी जो स्पिरिट होगी उसका भी वो एनिमी होगा, उसकी भी यही ख्वाहिशात होंगी कि वो उस एनिमी को मारे, उससे बदला ले, ठीक है। पहली बात क्या आ गई, डेड पर्सन की होती है। दूसरी बात, इसकी नीड्स, इसके पैशंस, इसकी डिजायर्स वही होंगी जो जब वो जिंदा था शख्स उसकी होती थी, ठीक है। सो if help friends, ठीक है, और अगर अब ये है कि अगर कोई ऐसी सोल है जो अपने दोस्तों की हेल्प करना चाहती है, अपनी फैमिली की हेल्प करना चाहती है, ठीक है, फैमिली मेंबर की हेल्प करना चाहती है, तो उसको हम बोलेंगे गुड स्पिरिट, ठीक है, उसको लोग बोलते थे ये अच्छी स्पिरिट है। और कोई हार्म करना चाहती है दुश्मनों को, तो उसको बोलेंगे इवल स्पिरिट। मतलब दो टाइप की स्पिरिट हो सकती है। अब मैंने बात की थी soul spirit कब बनती है, जब डेड बंदा मर गया तो उसके बाद बन जाती है स्पिरिट, क्योंकि बॉडी की तलाश में है। और अब ये स्पिरिट दो टाइप की हो सकती है, क्योंकि इसकी डिजायर्स वही होंगी जो उस शख्स की थी। अगर वो अच्छा शख्स होगा तो स्पिरिट भी अच्छी हो जाएगी, तो मतलब गुड स्पिरिट हो सकती है जो हेल्प करना चाहती है आपकी, और ईवल स्पिरिट हो सकती है जो आपसे बदला लेना चाहती है। यानी अगर आपका दुश्मन मर गया है तो उसकी स्पिरिट भी आपकी दुश्मन होगी, वो आपसे बदला लेना चाहेगी। और अगर आपका दोस्त मर गया है, वो आपकी हेल्प करना चाहता है, तो वो गुड स्पिरिट है। Thanks to fluidity, oh shit, एक सेकंड, हाँ आ गया। Thanks to fluidity it can enter into any body. और क्या है स्पिरिट, मैंने पहली बात किया, स्पिरिट बहुत फ्लूइड है, मोबाइल है, प्लास्टिक है, बॉडी के होल से अंदर बाहर जा सकती है, इसलिए ये बॉडी की तलाश में और ये किसी भी बॉडी में इजीली घुस भी सकती है। तो आपने पत, आपको पता होगा कि जो लोग आत्माओं पे विश्वास करते हैं वो ये मानते हैं Animism वाले, मतलब आत्माओं पे विश्वास करना it means you are following animism, ठीक है। तो आप मतलब आ, क्या कर रहे हो, आप ये मान रहे हो, वो मानते हैं कि आपके अंदर स्पिरिट घुस सकती है किसी के भी अंदर, यानी मेरे अंदर किसी की भी स्पिरिट आके घुस सकती है जो बॉडी की तलाश में, वो स्पिरिट मेरे अंदर भी घुस सकती है। तो आपने देखा होगा किस तरीके से हिंदुइज्म में भी, इस्लाम में भी है कि जिन, किसी बंदे को जिन आ गया, किसी को माता आ गई, किसी के अंदर कोई बुरी आत्मा ने कब्जा कर लिया, फिल्मों में भी बताते हैं। तो ये कंसेप्ट, ये Animism का ओरिजिनल कंसेप्ट है, क्योंकि वो फ्लूइड है, फ्लूडिटी है उसमें, मोबाइल है, वो आपके अंदर घुस सकती है, ठीक है। फिर E.B. Tylor क्या बोलता है, पीपल जितने भी लोग थे पुराने ज़माने में, जितने होते भी हैं अभी भी, people are surrounded by these spirits. और क्योंकि एक सोसाइटी में कितनी ज़्यादा डेथ होती हैं, आपके दुश्मन भी मरते हैं, दोस्त भी मरते हैं, मरते ही रहते हैं, ठीक है। मरे हुए लोगों की कितनी ज़्यादा, कब्रिस्तान के कब्रिस्तान भरे होते हैं, ठीक है, शमशान घाट बड़े, उनकी चिताएं कितनी लोगों की जल गई हैं। तो इसलिए जब भी एक सोसाइटी है तो वो उसके, वो सोसाइटी, उस सोसाइटी में स्पिरिट्स होंगी ही होंगी, क्योंकि वहाँ इतनी डेथ हुई होंगी। तो पीपल जितने भी उस सोसाइटी में रह रहे हैं, they are surrounded by these spirits. तो स्पिरिट्स की पॉपुलेशन कोई कम नहीं है, स्पिरिट्स की पॉपुलेशन जितने लोग मरे हैं उतनी पॉपुलेशन स्पिरिट्स की है, ठीक है। तो स्पिरिट्स की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है, तो पीपल जो किसी सोसाइटी में रहते हैं, they are surrounded by these good and bad spirits, good and evil spirit से लोग घिरे हुए हैं, ठीक है। टू सीक हेल्प, अब दो चीज़ें हैं, आप अच्छी जो स्पिरिट है उससे हेल्प मांगोगे, ठीक है, बुरी से बचो, बचना चाहोगे, या अगर आप अपने दुश्मन से बदला लेना चाहते हो, आप जिंदा हो, मेरा कोई दुश्मन है तो मैं चाहूंगा मैं किसी बैड इवल स्पिरिट से ही हेल्प लेके उस बंदे से बदला लूं, ठीक है। तो यही बात है कि इवल स्पिरिट्स, आप या तो आप स्पिरिट से आप क्या करना चाहोगे, या तो हेल्प लेना चाहोगे, ठीक है, to seek help from good spirits and to keep evil and angry spirits away. अब इंसान क्या चाहते थे, वो सराउंडेड बाय these spirits थे, इतनी स्पिरिट्स हमारी सोसाइटी के इर्द गिर्द अगर रह रही हैं तो वो ये चाहते हैं कि हमें अच्छी स्पिरिट से, हम कुछ लोग चाहते हैं कि हेल्प ले लें, ठीक है, और कुछ चाहते हैं कि जितनी भी इविल स्पिरिट्स हैं, मेरे दुश्मन की स्पिरिट्स हैं, गुस्से वाली स्पिरिट्स हैं, उनसे मैं भाई बच-, बचा रहा हूँ, मेरी इतनी ही ख्वाहिश है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए लोगों ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, ऑफरिंग देना स्टार्ट कर दिया। यानी देखो ये क्या एक्सप्लेन कर रहा है, कल्ट ऑफ, पहले बताया इसने सोल से स्पिरिट कैसे आया, पहले आइडिया ऑफ सोल, फिर कल्ट ऑफ स्पिरिट बता रहा है, यानी कल्ट ऑफ स्पिरिट की वार्शिप कैसे स्टार्ट हुई, ठीक है। तो पहले हमने बताया स्पिरिट क्या होती है और वार्शिप कैसे स्टार्ट हुई, इस चीज़ की वजह से ऑफरिंग लोग देने लगे कि गुड स्पिरिट से हेल्प लेने के लिए उसको ऑफरिंग देंगे और बुरी स्पिरिट हमें कुछ बर्बाद हमारा बुरा ना करे इसलिए उसको भी ऑफरिंग देंगे। And hence concept of offering, sacrifices, उसके लिए सेक्रीफाइस देना, प्रेयर, दुआ करना उससे, ठीक है, मिन्नतें करना, एंसेस्टर वार्शिप, ये cult of ancestor worship emerge हुआ। तो आप ये कल्ट ऑफ स्पिरिट को आप एक कल्ट ऑफ एंसेस्टर वार्शिप भी बोल सकते हो, क्योंकि हिंदुइज्म में तो एंसेस्टर वार्शिप का कंसेप्ट है तो ये भी Animism से ही, जैसे एक क्वेश्चन आया, आता है यूपीएससी में कि आप ये बताओ कि Animism जो है वो जितने भी मॉडर्न रिलीजन है उनमें Animism मौजूद है, इन ऑल मॉडर्न रिलीजन, ये कंसेप्ट था। तो उसमें आप ये भी एक एग्जांपल दे सकते हो जो एंसेस्टर वार्शिप की, जो हिंदू मॉडर्न रिलीजन क्या है, हिंदुइज्म एक हो गया एग्जांपल, तो इसमें जो है Animism किस फॉर्म में मौजूद है, कल्ट ऑफ एंसेस्टर वार्शिप, इस फॉर्म में मॉडर्न रिलीजन में भी ये मौजूद है, ये वही कंसेप्ट है, ठीक है। ये एक, एक एग्जाम्पल है, ऐसे इस्लाम में भी है, बुद्धिज्म में भी है, मतलब ऐसी Animism की बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मतलब cult of spirit, animism, idea of soul से कैसे डेवलप हुआ, पहले लोगों ने सोल का आइडिया निकाला, फिर स्पिरिट का निकाला, वो निकलना ही था क्योंकि स्लीप और डेथ होती रहती थी, और फिर क्योंकि लोग घिरे हुए थे इन स्पिरिट से, तो उन्होंने उनको क्या किया, इवल और बैड से बचने, इवल से बचने के लिए, गुड की हेल्प लेने के लिए आइडिया ऑफ वार्शिप निकला, एंसेस्टर वार्शिप का, सेक्रीफाइस का, ऑफरिंग्स का, प्रेयर्स का, ये आइडिया निकल गया। दस the first, ये कहता है E.B. Tylor कि पहला जो कल्ट ऑफ कल्ट था, यानी पहला जो रिलीजन था वो क्या था, वो Animism था, या उसको हम बोल सकते हैं एंसेस्टर वार्शिप, यानी जिसमें लोग अपने जो फैमिली के मेंबर हैं जो मर चुके हैं, जितने भी एंसेस्टर मर चुके हैं, वो उनकी वार्शिप करते थे ताकि उनसे हेल्प ले सकें, या कोई अगर फैमिली में ही कोई ऐसा आपका दुश्मन मर गया तो उससे बच सकें। तो इसलिए क्या हुआ, अब देखो कल एंसेस्टर वार्शिप में क्या लोग करते थे, जब इंसान कोई मरता था तो फ्यूनरल राइट्स करते थे। क्यों कि ये मर गया है तो उसकी जो डेड बॉडी है उसको दफनाते हैं, ठीक है। बरी बरियल बरियल क्यों स्टार्ट हुआ, क्योंकि कोई मर गया है तो उसकी जो बॉडी है उनको पता है अब इसकी स्पिरिट, भाई ये स्पिरिट इवल है, ये हमें छोड़ेगी नहीं, या ये है, अच्छी है तो इससे हेल्प लेनी है, तो उसकी बॉडी को अच्छे से ट्रीट करेंगे। तो अच्छे से फ्यूनरल राइट्स करके, सजा के, नहला के, ठीक है, उसको जित मतलब जितना भी अच्छे तरीके से उसको सजा के, कपड़े पहना के, या ठीक है, जैसे दुल्हन को सजाते हैं कई औरतों को जो मर जाती हैं, शादीशुदा औरत मरती है तो उसको सजा, सजा वजा के दफ उसको क्या करते हैं, जलाते हैं। फ्यूनरल राइट्स तरह तरह के आए, बरियल करते हैं, जैसे इस्लाम में है कि जब कोई मर जाता है तो उसको सेंट वगैरह लगाते हैं, ठीक है, उसको ताकि उससे खुशबू आए। तो इस तरीके से लोगों ने क्या किया, उसकी ये भी देखो इस्लाम में मैंने बता दिया ना, सेंट वगैरह, burial, funeral rites, funeral rites हर रिलीजन में, हर मॉडर्न रिलीजन में फ्यूनरल राइट्स हैं। तो एक और एग्जांपल दे देता हूँ उस क्वेश्चन की, ठीक है, फ्यूनरल राइट्स मॉडर्न रिलीजन में जो फ्यूनरल राइट्स हैं ये भी Animism से निकले हैं, ये भी Animism की एक फॉर्म मॉडर्न रिलीजन में मौजूद है। तो ये सब लोग क्यों करते हैं, ठीक है, इसकी एक्सप्लेनेशन E.B. टाइलर देता है कि क्योंकि लोग इविल स्पिरिट से बचना चाहते थे और गुड स्पिरिट की हेल्प लेना चाहते थे। The first offerings were food offering, और सबसे पहली वो कहता है कि जो ऑफरिंग्स हुई जो कभी भी ह्यूमन सोसाइटीज में, वो फूड ऑफरिंग थी। लोग खाना देते थे एंसेस्टर वर्शिप को, ठीक है, जैसे श्राद्ध करके होता है ना, कुछ श्राद्ध होता है हिंदुइज्म में, ठीक है, जिसमें क्या है कोई लेक वगैरह या कुछ हो, उसमें कुछ जाके डालते होते हैं खाना वाना, ठीक है, मतलब कि एंसेस्टर की जो स्पिरिट्स हैं वो आएँगी और उनको खाएँगी। एंड द फर्स्ट एल्टर्स, जो पहली जो एल्टर्स थे वो क्या थे, वो टॉम्स थे, ठीक है। तो क्या हो गया, कितना कुछ निकल गया इस रिलीजन से, इस कल्ट ऑफ स्पिरिट से, इस स्पिरिट के आइडिया से कितना कुछ निकल गया। फ्यूनरल राइट्स, ये भी मॉडर्न दौर में, मॉडर्न रिलीजन में मौजूद हैं। फूड ऑफरिंग्स आज भी होती हैं, और सबसे पहली ऑफरिंग जो लोग थी उस वक्त लोग और क्या ही ऑफर करते उसके, उनके पास उस वक्त कुछ और ज़्यादा तो होता नहीं था, तो खाना वाना ऑफर करते थे, सेक्रीफाइस करते थे, किसी बकरी वकरी गोट वगैरह को सेक्रीफाइस कर दिया, तो सेक्रीफाइस का आइडिया भी आया। जैसे वैदिक रिलीजन में भी सेक्रीफाइस का आइडिया था। टोम्स, और टोम्स बनाए, जो लोग मर गए उनको बरियल तो किया अच्छे से सजा वजा के, और उनके फिर वहाँ पे मिज़ार बनाए, टोम बनाए, जैसे मुगलों के, ये मतलब ये तो इस्लाम में बहुत ज़्यादा होता है कि मज़ार बनाते हैं, ठीक है, क्यों कि इसका मज़ार बना दिया, वहाँ पूजेंगे, वहाँ फूड ऑफरिंग सब कुछ होगा, ये स्पिरिट खुश हो जाएगी और हमारी हेल्प करेगी, या ईविल है तो शांत हो जाएगी, ठीक है। अब अब ये बात होगी Animism की। E.B. टाइलर ने इतना बता दिया Animism कैसे डेवलप हुआ, क्या है Animism बता दिया। अब ये है कि जो लोग कहते थे जैसे मैक्स म्यूलर वगैरह कि नेचरिज्म सबसे पहला है, तो ये बता रहा है, अब अब ये उसको काउंटर करेगा, उन लोगों को ये क्रिटिसाइज करेगा E.B. टाइलर। ये कहेगा नहीं भाई आपका नेचरिज्म मेरे इसे Animism से निकला है, मेरे ये आइडिया ऑफ soul spirit वगैरह से, कल्ट ऑफ स्पिरिट से ही नेचरिज्म निकला है। आपका नेचरिज्म से ये कहते थे नेचरिज्म से Animism निकला है, लेकिन नहीं, इसने बताया कि देखो मैंने तो Animism के सारे आइडिया को, जितने भी आइडिया हैं, सोल का आइडिया वगैरह, ये Animism का मैंने ओरिजिनली बताया ये कैसे निकला, ये हमने नेचरिज्म से अडॉप्ट नहीं किया, ठीक है। तो अभी तक तो इसने बिल्कुल साबित कर दिया E.B. टाइलर ने कि Animism सबसे पहला है, ठीक है। हालांकि दुर्खाइम जब आएगा तो इसके इस आइडिया की धज्जियां उड़ा देगा, ठीक है। तो <clears throat> अब ये बताएगा कि नेचरिज्म जो है वो एक्चुअली कल्ट ऑफ नेचर जो है वो कल्ट ऑफ स्पिरिट से ही निकला है। तो E.B. टाइलर कहता है प्रीमिटिव जो इंसान था उसकी जो मेंटेलिटी थी वो एक बच्चे की मेंटेलिटी थी, मतलब वो इतना ज़्यादा रैशनल इंसान नहीं था कि बड़ी बड़ी चीज़ें अच्छे अच्छे रीज़न निकाल ले, साइंटिफिक रीजनिंग हो, वो एक बच्चे की तरह सोचता था, जैसे हमारा मॉडर्न दौर का बच्चा होता है वैसे ही वो सोचता था। सो एज जिस तरीके से एक बच्चा है वो जो भी चीज़ को देखता है तो वो क्या करता है, उसे ह्यूमन बीइंग की इमेज में देखता है, वो ह्यूमन बीइंग के मॉडल की फॉर्म में देखता है। जैसे मान लो टाई, कोई खिलौना है तो बच्चा क्या उससे बातें करता है, बच्चे को थोड़ी पता ये कोई छोटा खिलौना है, कोई छोटा, जैसे कोई लड़की, अब देखो जो छोटे बच्चे खेल रहे होते हैं तो वो उसको अप, अपनी बेटी की तरह वो सोचते हैं ये ये जिंदा है, ठीक है, ये जो टॉय है, ये जो खिलौना है, ये जिंदा है। उसको पानी पिलाने की कोशिश करते हैं, वो उसकी कंघी करते हैं, ठीक है, डॉल की कंघी करते हैं, कपड़े पहनाते हैं, तो वो उसको ह्यूमन की फॉर्म में वो टॉय को वगैरह को चाइल्ड जो है वो देखता है। वो हर चीज़ को जिसको भी देखेगा, वो पेड़ों को देखेगा तो वो सोचे उनसे भी बातें करेगा छोटा बच्चा कि ये भी शायद बात करते हैं, पत्थरों से बातें करते हैं, ठीक है। And does not differentiate between animate and inanimate, मतलब जितने भी जो बच्चे हैं वो उन एनिमेट चीज़ों में और इनएनिमेट चीज़ों में डिफरेंस नहीं कर पाते, ठीक है। वो उनके लिए लिविंग बींग्स जैसे हैं, वो जैसे ट्रीज वगैरह हो गए, पत्थर वगैरह हो गए, ठीक है, पानी हो गया, वो हर चीज़ को ह्यूमन की इमेज में देखेंगे, यानी जो जो ह्यूमन की प्रॉपर्टीज़ हैं वो कहेंगे इनमें भी वही प्रॉपर्टीज़ हैं। इंसान बात करता है वो बोलेंगे खिलौना भी बात करता है, पत्थर भी बात करता है। इंसान मरता है तो वो सोचे कि पत्थर भी मरता है, ट्री भी मरता है। इंसान को दर्द होता है तो बोलेंगे पत्थर को मारेंगे, तो छोटे लड़के किसी पत्थर से ठोकर लग जाए ना तो उसको मारने लग जाते हैं आगे से, क्यों? वो सोचते हैं कि इसको पत्थर को भी दर्द होगा, क्योंकि इंसान को, वो हर किसी चीज़ को अपनी प्रॉपर्टीज ह्यूमन की प्रॉपर्टीज में देखना देखते हैं, ह्यूमन की इमेज में देखते हैं, ठीक है। तो अब ये कहता है E.B. टाइलर, और प्रीमिटिव इंसान ऐसा ही सोचता था, वो भी एनिमेट और इनएनिमेट चीज़ों में डिफरेंस नहीं कर पाता था। उसके लिए भी जो अगर ह्यूमन में आइडिया ऑफ सोल आ गया तो हर चीज़ में उसको आइडिया ऑफ सोल दिखेगा। ह्यूमन में कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं तो हर चीज़ में वो प्रॉपर्टीज़ वो देखता था, ठीक है। तो primitive man could not differentiate also as human being have soul. जिस अब ये है कि ह्यूमन बीइंग को नींद आती है तो वो बोलेंगे पत्थरों को भी नींद आती है, पानी को भी नींद आती है, हवाओं को भी नींद आती है, चाँद को भी नींद आती है। ह्यूमन बीइंग शादी करता है तो चाँद भी शादी करता है, सूरज भी शादी करता है। मतलब जो जो ह्यूमन बीइंग्स करते थे वो हर चीज़ को उसकी इमेज में देखते थे और वैसे ही आइडिया वो डेवलप करने लगे। तो वो कहता है ह्यूमन बीइंग्स में सोल थी अकॉर्डिंग टू प्रिमिटिव मैन, तो जितने भी इनएनिमेट थिंग्स हैं उन्होंने कहा कि इन सब में भी सोल है, ठीक है, इन सब में भी सोल है, यानी चाँद, सूरज, पानी, ठीक है, सन, मून, विंड्स, वाटर, हर चीज में सोल है। किसने बोला? Animism ने। क्योंकि ये पहले ही बोलते हैं, इन्होंने पहले आइडिया निकाला ह्यूमन में सोल है, फिर उससे आइडिया, क्योंकि इन्होंने ह्यूमन की इमेज में हर चीज़ को देखते थे, तो अब ये इन्होंने कहा कि अगर ह्यूमन में सोल है तो ह्यूमन की प्रॉपर्टी जितनी भी चीज़ें चीज़ें हैं उन सब में उनको ह्यूमन की प्रॉपर्टी से देखते थे, उन्होंने कहा उनमें भी सोल है, चाँद, खून, हर चीज़ को। तो अब क्योंकि ह्यूमन की जो सोल को वर्शिप करते थे तो ह्यूमन की भी बैड और अच्छी स्पिरिट्स होती थी, तो ये जो चीज़ें ये भी बैड हो सकती हैं, ये भी गुड हो सकती हैं, इसलिए वो इनकी भी वर्शिप करने लगे। तो पहला कल्ट हमारा था कल्ट ऑफ एंसेस्टर, कि ह्यूमंस के जो एंसेस्टर मरे हैं उनकी स्पीड से बचो भाई, उनको पूजो शूजो या उनकी हेल्प लो। और दूसरा क्योंकि हर चीज़ में अब इससे आइडिया निकला कि हर चीज़ में ही क्या है, सोल है, ठीक है। तो इससे इनको प्रीमिटिव इंसान ने आइडिया निकाला कि इन चीज़ों को भी फिर कल्ट हमें बनाना पड़ेगा, इनको भी हमें वार्शिप करनी पड़ेगी। तो नेचरिज्म का कंसेप्ट यहाँ से निकला, क्योंकि पानी की भी हमें पूजा करनी पड़ेगी, ठीक है। वरना क्या होगा, पानी की स्पिरिट को अगर गुस्सा आ गया तो फिर सैलाब आ जाएगा, फिर फ्लड आ जाएगा, हमारे खेत बर्बाद हो जाएँगे, ठीक है। और पानी अगर शांत रहेगा, उसकी स्पिरिट को हमने अच्छे से ऑफरिंग दे दी तो अच्छा होगा। स्प्रिंग्स की पूजा करने लगे, सेक्रेड स्प्रिंग्स का कंसेप्ट आ गया, जो आज भी है कि स्प्रिंग्स में लोग क्या करते थे, उनमें जाके ऑफरिंग डालते थे कि इनमें ऑफरिंग डालेंगे तो फिर क्या होगी, फिर रेन हो जाएगी, ठीक है। तो रेन हमारे लिए हेल्पफुल है। विंड्स कहीं स्टॉर्म्स ना हो जाएँ, विंड्स शांत रहें अच्छे तरीके से, नेसेसरी विंड्स चलें, कूल टाइप की, लेकिन स्टॉर्म्स ना हो जाएँ, तो उनकी पूजा करने लगे। चाँद सूरज इनकी भी वो पूजा करने लगे इसी तरीके से, ठीक है। तो इन्होंने कहा वर्था इन ऑल चीज़ों में उन्होंने कहा सोल है, and so their worship began और कंसेप्ट ऑफ नेचरिज्म आ गया। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। ये था E.B. टाइलर की थ्योरी, ड्रीम थ्योरी, जिससे उसने पूरा मैंने बता दिया आपको कि किस तरीके से Animism पे उसने थ्योरी दी कि Animism किस तरीके से डेवलप हुआ, क्या होता है, सोल क्या होती है, सोल से स्पिरिट कैसे बनी, स्पिरिट से कल्ट ऑफ स्पिरिट कैसे आया, और कल्ट ऑफ स्पिरिट से कल्ट ऑफ नेचर कैसे आया। तो इसने ये नेचरिज्म को जो कहते थे कि नेचरिज्म सबसे पहला है, उसको अपोज किया और अपना ये आइडिया दिया। नेक्स्ट में हम करेंगे, अभी इसका क्रिटिसिज्म है इमाइल दुर्खाइम की तरफ से, लेकिन वो जब हम टोटमिज्म पढ़ेंगे तो उस वक्त मैं इकट्ठा कर दूंगा, ठीक है, उस वक्त क्रिटिसिज्म भी की भी बात करेंगे। अभी इससे बाद मेरी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो नेचरिज्म पे आएगी, ठीक है। नेचरिज्म क्या होता है और नेचरिज्म पे मैक्स म्यूलर के पर्सपेक्टिव से हम उसको पढ़ेंगे कि मैक्स म्यूलर का क्या कंसेप्ट था। तो जो इस बार यूपीएससी में क्वेश्चन आया था कि E.B. टाइलर और मैक्स म्यूलर के जो रिलीजन पे आइडियाज़ हैं उनको कंपेयर करो, ठीक है, तो वो आपका क्वेश्चन जो है इससे निकल जाएगा। E.B. टाइलर का तो आप आपको क्लियर हो गया, मैक्स मूलर का भी थोड़ा थोड़ा एक पॉइंट तो आपको पता चल गया, दो पॉइंट पता चल गए इस क्वेश्चन के। पहला पॉइंट क्या कि जो टाइलर है वो Animism को ओरिजिनल रिलीजन मानता है और Animism से रिलेट करता है, जबकि जो मैक्स मूलर है वो नेचरिज्म की बात करता है। टाइलर कहता है कि Animism से नेचरिज्म आता है और मैक्स मूलर कहता है कि नेचरिज्म से Animism आता है। तो इतना आपको पता चल गया, आगे और भी पता चले चलेगा तो आप लिखते भी रहा करो। और वीडियोस अगर आपको अच्छी लगती हैं तो लाइक किया करो और चैनल को सब्सक्राइब किया करो, और यार जितना भी हो सके वीडियो को शेयर किया करो, बाकियों को भी बताया करो कि अगर आपको अच्छी लगती है कि वीडियो अच्छी है वो भी ताकि देखें। शुक्रिया।